दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको Nmms exam के लिए मैथ के प्रीवियस क्वेश्चन पेपर करवाने वाला हूं, जिसके अंदर से काफ़ी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं। और दोस्तों आप सभी को पता है कि मैथ के जो क्वेश्चन है इनको हल करने का जो कॉन्सेप्ट होता है, इनका फॉर्मूला होता है, वो सेम होता है। यानी दोस्तों अगर आप ये क्वेश्चन समझ लेंगे तो आप इससे रिलेटेड सभी क्वेश्चन आसानी से कर सकते हैं। इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखना ताकि आप मैथ सब्जेक्ट में भी एक अच्छा स्कोर कर पाएँ और इस एग्जाम में पास हों। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों हम क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर। तो दोस्तों चलिए हम इसका सोल्यूशन करते हैं। तो दोस्तों इसका सोल्यूशन करने से पहले आपको दो बातें ध्यान में रखनी होगी। अगर दोस्तों आपको यहाँ पे भाग का निशान दिया है, उसको अगर आप गुना में बदलते हैं तो ये हर है वो नीचे आ जाता है और अंश है वो ऊपर चला जाता है। तो दोस्तों ये बात आपको ध्यान में रखनी है। तो दोस्तों यहाँ पे माइनस एक बटा दो दिया हुआ है, माइनस एक बटा दो। तो दोस्तों यहाँ पे भाग का निशान दिया है, यहाँ पे ब्रैकेट, यहाँ पे माइनस एक बटा तीन। फिर दोस्तों जो ये भाग का निशान है इसको हम गुना में कर देंगे, इसलिए दोस्तों ऊपर वाला जो अंश है वो नीचे आ जाएगा, यानी दो नीचे आ जाएगा और जो हर है वो ऊपर चला जाएगा, यानी सात बटा तीन। तो दोस्तों इस तरह सिंपली ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अब सिंपली इनको गुणा करते हैं तो यहाँ पे माइनस एक बटा दो, फिर यह है भाग का निशान, और दोस्तों सात को एक से गुणा करते हैं तो सात आता है, और दोस्तों ये वाला माइनस यहाँ पे आ जाएगा, और बटा में दोस्तों दो को तीन से गुणा करते हैं तो छः। और दोस्तों जो ये भाग का निशान है इसको अगर हम गुना में बदलेंगे तो क्या करेंगे, सात नीचे चला जाएगा और ये छः ऊपर जाएगा। जैसे दोस्तों यहाँ पे माइनस एक बटा दो, फिर यह गुना का निशान, फिर ये दोस्तों ये माइनस, तो दोस्तों ये छः ऊपर चला जाएगा और सात नीचे आ जाएगा। अब दोस्तों क्या करना है मैं यहाँ पर करवाता हूँ। तो दोस्तों अब इस माइनस को माइनस से गुना करेंगे तो यहाँ पे प्लस आएगा, प्लस को लिखते नहीं है, और छः को एक से गुना करते तो छः आएगा, और बटा में दोस्तों सात को दो से गुना करते हैं तो चौदह आएगा। और दोस्तों दो के पहाड़े से इनको काटते तो दो तीये छः और दो साते चौदह, यानी तीन बटा सात आपका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। सिंपली आसानी से इसका सोल्यूशन कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको फिर भी कोई क्वेश्चन समझ में ना आए तो आप कमेंट में बता देना, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको दोबारा समझा दूंगा, या फिर आप इस वीडियो को दोबारा जरूर देखना। तो यहाँ पे हम करते हैं क्वेश्चन नंबर बहत्तर। दो सही एक बटा पाँच, फिर भाग का निशान तीन बटा पाँच, यहाँ पे मान ज्ञात करना है। तो दोस्तों दो सही दो सही एक बटा पाँच, इसका सोल्यूशन कैसे करते हैं, इन दोनों का तो आपस में गुना करते हैं और ऊपर वाली संख्या प्लस में करते हैं।
सिंपली दोस्तों पाँच को दो से गुना करेंगे तो दस आएगा, ऊपर वाली संख्या प्लस में यानी ये एक है वो प्लस में आएगा और बटा में दोस्तों ये पाँच आ जाएगा, यानी ग्यारह बटा पाँच। ऐसे हम इसका सोल्यूशन करते हैं। तो चलिए इसका हम दोबारा सोल्यूशन करते हैं। दो सही एक बटा पाँच, पाँच को दो से गुना करेंगे और प्लस में जो ऊपर वाला एक है वो जोड़ देंगे। पाँच दूना दस, दस और एक ग्यारह, और बटा में दोस्तों ये पाँच आ जाएगा। और दोस्तों ये भाग का निशान है, अगर हम इसे गुना में करेंगे तो ये पाँच ऊपर चला जाएगा, तीन नीचे आ जाएगा, जैसा कि हमने क्वेश्चन नंबर इकहत्तर में देखा, यानी पाँच ऊपर चला गया और तीन नीचे। और दोस्तों पाँच और पाँच कट जाएंगे और आपका आंसर आएगा ग्यारह बटा तीन। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर होगा। तो चलिए आगे के क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या पूर्ण गण नहीं है? तो आपको बताना है कौन सी संख्या पूर्ण गण नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे कितना है? सताईस हजार। सताईस हजार किसका गण होता है दोस्तों? तीस का गण। सताईस हजार तीस का गण होता है, यानी ये एक पूर्ण गण संख्या है। अगर हम एक हजार की बात करें तो ये कित, किसका गण होता है? दस का गण होता है। अगर हम एक सौ पच्चीस की बात करें तो ये होता है पाँच का गण, यानी पाँच का क्यूब होता है। अगर हम नौ सौ की बात करें तो दोस्तों ये तीस का स्क्वायर होता है। ये किसी भी संख्या का गण नहीं है, किसी भी संख्या का क्यूब नहीं है, ये सिर्फ स्क्वायर है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर है, ये एक पूर्ण गण संख्या नहीं है। हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, अजय ने एक सिलाई मशीन पच्चीस सौ रुपये में खरीद कर तीन हजार रुपये में बेच दी, तो अजय का लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। काफ़ी आसान क्वेश्चन है दोस्तों, इसको समझने के लिए आपको कुछ उदाहरण की जरूरत है। जैसे दोस्तों आपने कोई पेन पाँच रुपये में लिया, उसको आपने अपने किसी दोस्त को दस रुपये में बेच दिया। खरीदने को कहते हैं दोस्तों क्रय, क्रय मूल्य। खरीदने को कहते हैं क्रय मूल्य और बेचने को कहते हैं दोस्तों विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य। तो दोस्तों आपने पाँच रुपये का पेन लिया और दस रुपये में बेच दिया, आपको कितने रुपए का लाभ हुआ? पाँच रुपये का। आसानी से समझ गए। तो चलिए इस क्वेश्चन को करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे क्या है कि पच्चीस सौ रुपये में खरीदी, खरीदी मतलब क्रय मूल्य, क्रय मूल्य आपको कितना दिया हुआ है? पच्चीस सौ रुपये। और यहाँ पे खरीद कर तीन हजार रुपये में बेच दी, बेचने का मतलब विक्रय मूल्य, विक्रय कितना दिया हुआ है? तीन हजार रुपये। तो दोस्तों यहाँ पे क्या कि लाभ प्रतिशत, लाभ प्रतिशत ज्ञात करने के लिए दोस्तों आपको लाभ का पता होना चाहिए। तो आपको कितने का लाभ हुआ? पाँच सौ रुपये का।
लाभ, तो लाभ आपको कितने का हुआ, पाँच सौ रुपये का, यानी पच्चीस सौ में खरीदी आपने, तीन हजार में बेच दी तो पाँच सौ रुपये का आपको लाभ हुआ। तो ये बात को आपको ध्यान में रखनी है। अब मैं इसका आपको फॉर्मूला करवाता हूँ। तो चलिए इसको मैं मिटाने वाला हूँ, तो आप अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए। तो दोस्तों लाभ प्रतिशत, लाभ प्रतिशत, तो दोस्तों लाभ प्रतिशत का फॉर्मूला होता है, ये आपको याद रखना है, लाभ बटा क्रय मूल्य इंटू में सौ। तो दोस्तों ये फॉर्मूला होता है। लाभ हमने कितना निकाला था, पाँच सौ रुपये। तो दोस्तों क्रय मूल्य कितना था, कितने में खरीदी थी, पच्चीस सौ में, गुना में सौ। तो दोस्तों ये दोनों जीरो से ये दोनों जीरो कट जाएगी और दोस्तों ये पाँच के पहाड़े से कटे, पाँच एकम पाँच और पंजू पंजू पच्चीस। तो दोस्तों पाँच के पहाड़े से ये सौ भी कट जाएगा, पाँच एकम पाँच, पाँच दूना दस। तो दोस्तों बीस परसेंट आपका राइट आंसर होगा। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर है। यहाँ पे आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर पचहत्तर, आठ सौ बत्तीस में आठ का पूर्वेण अंक होगा। तो दोस्तों आठ सौ बत्तीस में दोस्तों आठ है वो सैकड़ा पर आता है, यानी इकाई दिहाई सैकड़ा, सैकड़ा यानी एक हजार में। तो दोस्तों एक हजार में स्थान का अंक दोस्तों जीरो होता है। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर होगा। तो चलिए आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर छिहत्तर। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है, क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे हैं, तभी आप इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, अन्यथा आप किसी और टीचर से समझ सकते हैं। तो आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर छिहत्तर। तो दोस्तों अंत्यकोण, अंत्यकोण का मान ज्ञात करने के लिए एक फॉर्मूला होता है, सिंपली आप उसे याद रखिए। तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, एन माइनस दो फिर ब्रैकेट बंद, फिर दोस्तों यहाँ पे गुणा एक सौ अस्सी डिग्री बटा में दोस्तों पाँच। ये वाला फॉर्मूला आपको याद रखना है। तो दोस्तों यहाँ पे कितनी भुजा है, पंचभुजा है, पंचभुज है तो ये एन का मान होगा पाँच। तो दोस्तों यहाँ पे षटभुज होता तो यहाँ पे एन का मान छः होता, तो यहाँ पे मान रखते हैं तो यहाँ पे पाँच माइनस दो गुणा एक सौ अस्सी डिग्री बटा में पाँच। तो दोस्तों पाँच में से दो घटाएंगे तो तीन आता है, और दोस्तों तीन को एक सौ अस्सी से गुना करते हैं तो तो दोस्तों चौपन पाँच सौ चालीस आता है बटा में पाँच, और इसमें अगर हम भाग देंगे तो एक सौ आठ डिग्री आपका राइट आंसर होगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर है। आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सतहत्तर। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, दिए गए त्रिभुज में कोण ए का मान आपको अस्सी डिग्री दिया है।
और भुजा ए बी और ए सी बराबर है, ये वाली भुजा और ये वाली भुजा बराबर है, तो कोण बी और कोण सी, कोण बी और कोण सी का मान आपको बताना है। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि त्रिभुज में तीनों कोणों का मान कितना होता है, टोटल 180 डिग्री। ये वाला बात तो आप सभी को याद होगा। तो दोस्तों अगर आपको पता होगा कि ये दोनों भुजा अगर बराबर है तो ये दोनों कोण भी बराबर होंगे, ये बात आपको ध्यान में होगी। तो चलिए इसका आंसर आप निकालते हैं। तो दोस्तों ये कोण बराबर है, मान लो दोस्तों ये कोण भी एक्स है, ये कोण भी एक्स है, दोनों कोण बराबर है। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि तीनों कोणों का मान कितना होता है, 180 डिग्री। तो दोस्तों ये वाला एक्स प्लस ये वाला एक्स प्लस दोस्तों 80 डिग्री, और दोस्तों इन तीनों का मान कितना होता है, 180। तो दोस्तों सिंपली x और x कितने हो गए, दो एक्स प्लस का दोस्तों ये प्लस का है इधर 80, इसको बराबर के उस साइड लेकर जाएंगे तो कितना होगा, माइनस का 80। और दोस्तों 180 में से 80 घटाएंगे तो कितना आएगा, 100। और दोस्तों यहाँ पे दो एक्स है, ये दो इधर गुणा में तो इधर आएगा तो भाग में, और दोस्तों 100 में दो का भाग देते तो कितना आता है, 50। यानी x का मान 50 है, इधर वाले x का मान 50 है तो इधर वाले x का मान भी 50 होगा, यानी इस वाले x का मान 50 है तो इस वाले x का मान भी 50 होगा। तो दोस्तों यहाँ पे b का कोण b का मान कितना है, 50, कोण c का मान 50। तो यहाँ पे दोस्तों कोण b का मान 50 है, कोण c का मान 50, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर है। तो चलिए आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 78। यदि दोस्तों पंद्रह अनुपात एक्स अठारह अनुपात बारह हो तो x का मान ज्ञात करना है। आप सभी को पता है कि अनुपात का मतलब होता है बटा, यानी दोस्तों पंद्रह अनुपात एक्स मतलब पंद्रह बटा एक्स, फिर दोस्तों बराबर, तो दोस्तों यहाँ पे अठारह अठारह अनुपात बारह मतलब अठारह बटा बारह, इनको तिरछा गुना कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे x गुना अठारह बराबर दोस्तों पंद्रह गुना बारह, दोस्तों यहाँ पे x बराबर दोस्तों यहाँ पे पंद्रह गुना बारह, और दोस्तों जो अठारह इधर गुना में तो इधर भाग में, तो इधर तीन के पहाड़े से कट रहे हैं, तीन चौके बारह, तीन छिके अठारह, ये दो के पहाड़े से कटते हैं, दो दूना चार, दो तीन छः, और ये दोस्तों तीन एकम तीन, तीन पाँच पंद्रह, तो पाँच को दो से गुणा करते हैं तो दस आता है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर उन्यासी का आंसर आप कमेंट में बताएंगे, देखते हैं कितने बच्चे इसका सही जवाब बताते हैं। और क्वेश्चन नंबर अस्सी, यदि पी क्यू समांतर क्यू आर समांतर हो तो कोण एक्स का मान बताइए। तो दोस्तों सिंपली आप इसे आसानी से कर सकते हैं, जेड बनाना है सिंपली। अगर ये जेड बन रहा है तो ये दोनों एकांतर कोण है। तो दोस्तों अगर ये पैंसठ है तो ये भी पैंसठ डिग्री होगा। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर है। काफ़ी आसानी से दोस्तों इनका सोल्यूशन कर सकते हैं, बाकी नॉर्मल है।
आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यासी, दिए गए चित्र में कोण एक्स का मान बताइए। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि ये एक सरल रेखा है, इसके दोस्तों ये पैंसठ डिग्री है, तो ये अंदर वाला कोण दोस्तों होगा 115 डिग्री। आप सभी को पता है कि एक सरल रेखा पर कितने डिग्री का कोण होता है, टोटल 180 डिग्री का। अगर ये पैंसठ है तो अंदर वाला 115 होगा, टोटल 180 डिग्री बन रहा है। आप सभी को पता है कि एक त्रिभुज में तीनों अंत्य कोणों का योग 180 डिग्री होता है। ये 115 है, इन, इसको जोड़ देंगे तो कितना बनेगा, 35 को 150 डिग्री, और कितना बचा दोस्तों 30 डिग्री, तो 30 डिग्री आपका राइट आंसर होगा। आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर बयासी। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दिया है 35 मीटर त्रिज्या वाले एक पहिए को दो चक्कर घुमाने में तय की गई दूरी। पहिए मतलब दोस्तों आपको सिंपली वृत्त पूछा गया है, वृत्त की यहाँ पे परिधि पूछी गई, परिधि कितनी होती है टू पाई आर. तो दोस्तों यहाँ पे टू पाई मतलब बाई बटा सात, और दोस्तों यहाँ पे आपको परिधि की त्रिज्या कितनी दी है पैंतीस, तो सात एकम सात सत्तू पाँच पैंतीस। तो दोस्तों इन सभी का गुणा करते हैं तो आपका आता है दो सौ बीस। और दोस्तों यहाँ पे कितने दो चक्कर का है, ये तो एक चक्कर का है, तो 220 को दो से गुणा कर देंगे तो दोस्तों 440 आपका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर है। तो चलिए आगे हम क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तिरासी, x plus y plus z प्राप्त करने के लिए सात एक्स माइनस आठ वाई में से क्या घटाना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम करते तो यहाँ पे क्या है, x plus y plus z बराबर में रखते हैं यहाँ पे सात एक्स माइनस आठ वाई, और दोस्तों हम कोई संख्या मान लेते हैं p जिसको हमें घटाना है। तो सिंपली दोस्तों ये माइनस का है p इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा, और दोस्तों यहाँ पे कितना है सात एक्स, यहाँ पे माइनस आठ वाई, और दोस्तों ये x इधर प्लस में है तो इधर माइनस का x, इधर दोस्तों ये y प्लस का है तो इधर माइनस का y, इधर दोस्तों ये z प्लस का है तो इधर माइनस का z। तो दोस्तों यहाँ पे p, यहाँ पे सात एक्स, यहाँ पे प्लस का है, यहाँ पे माइनस का, तो एक एक्स घट जाएगा तो छः एक्स। तो दोस्तों यहाँ पे आठ वाई माइनस का, इधर माइनस का वाई है, तो माइनस माइनस जुड़ जाएंगे, तो जुड़कर दोस्तों माइनस का नौ वाई, तो यहाँ पे माइनस जेड, यानी दोस्तों छः एक्स माइनस नौ वाई माइनस जेड आपका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर है। तो दोस्तों ये 2018 का प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है जो मैं आपको करवा रहा हूँ, ये Nmms एग्जाम का क्वेश्चन पेपर है। तो चलिए आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौरासी। क्वेश्चन नंबर चौरासी, यदि ए बराबर दो और बी बराबर माइनस तीन हो तो A square minus A B plus B square का मान होगा। सिंपली इसमें क्या करना है कि इस समीकरण के अंदर आपको ए का मान रखना है और आपको बी का मान रखना है। कैसे करना है तो चलिए जानते हैं। दो, तो यहाँ पे स्क्वायर है तो दो का स्क्वायर, ए स्क्वायर मतलब दो का स्क्वायर, फिर माइनस, फिर दोस्तों यहाँ पे ए, ए कितना है दो, गुणा में दोस्तों यहाँ पे बी है, बी का मान हम गुणा में रखेंगे यहाँ पे माइनस तीन, और दोस्तों यहाँ पे आगे प्लस, और दोस्तों यहाँ पे क्या है बी स्क्वायर, तो यहाँ पे बी स्क्वायर का मान कितना है माइनस तीन, तो यहाँ पे माइनस तीन का स्क्वायर, दो का स्क्वायर होता है दोस्तों चार, और दोस्तों यहाँ पे माइनस दो है, यहाँ पे माइनस तीन है, माइनस दो को माइनस तीन से गुना करेंगे तो प्लस का छः आ जाएगा, तो यहाँ पे प्लस, और दोस्तों तीन का स्क्वायर होता है नौ, और दोस्तों इन सभी को जोड़ते हैं तो उन्नीस आपका राइट आंसर होगा। तो ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर है। काफ़ी आसान क्वेश्चन था, इसे आप आसानी से कर सकते थे। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पचासी, तीन या तीन से अधिक सरल रेखाओं से बनी बंद आकृति क्या कहलाती है? बहुभुज आपका राइट आंसर है। तो दोस्तों अगर आपने मैट पेपर, साइंस, सामाजिक विज्ञान, गणित इन सभी की क्लासेस अभी तक नहीं लगाई है, आप इस चैनल पर नए हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप उन सभी वीडियोस को देख सकते हैं और इस तैयारी को और अच्छा कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर छियासी, किसी संख्या के चार गुना से सात अधिक तरतालीस होता है तो वह संख्या क्या होगी? तो दोस्तों किसी संख्या मान लो वो कोई संख्या x है, तो दोस्तों इसमें क्या है कि किसी संख्या मान लो x के चार गुना, x के चार गुना से सात अधिक है, अधिक का मतलब प्लस सात है, सात अधिक है, अगर कम कहते तो माइनस का सात कर देते हम, तो कितना होता है तरतालीस, बराबर कितना होता है तरतालीस। अब इसको हल करते हैं, यहाँ पे चार एक्स, तो दोस्तों यहाँ पे तरतालीस, और दोस्तों ये प्लस का साथ है, इधर आकर माइनस का साथ, सिंपली यहाँ पे कितना है एक्स, सिंपली दोस्तों यहाँ पे x बराबर यहाँ पे तरतालीस में से सात घटाते हैं तो आता है छत्तीस, और दोस्तों ये चार इधर गुणा में तो इधर आएगा तो भाग में, इसका हम भाग देते हैं तो कितना आएगा नौ। तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर है। काफी आसान क्वेश्चन था। तो चलिए आगे हम क्वेश्चन देखते हैं सत्यासी। क्वेश्चन नंबर सत्यासी, एक नगर की जनसंख्या पच्चीस हजार से बढ़ाकर छब्बीस हजार पाँच सौ हो जाती है तो जनसंख्या में प्रतिशत वृद्धि। काफ़ी आसान क्वेश्चन, काफ़ी आसान तरीके से मैं आपको बताने वाला हूँ, उसमें आपको कोई फॉर्मूला नहीं, कुछ नहीं करना। तो चलिए जानते हैं कैसे। तो दोस्तों सबसे पहले इनमें अंतर देख लीजिए, इन दोनों संख्याओं में अंतर कितने का है दोस्तों पंद्रह सौ का, और दोस्तों ये वाला पच्चीस हजार इसके बटा में आ जाएगा पच्चीस हजार, और गुना में दोस्तों प्रतिशत निकालने के लिए सौ का गुना कर देंगे। तो दोस्तों इस वाली दो जीरो से ये दो जीरो कट जाएंगी। अगर दोस्तों हम इस पे भाग देते हैं तो छः प्रतिशत आपका राइट आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर है। काफ़ी आसान क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, तो यहाँ पे दोस्तों आपको n का मान ज्ञात करना है। सिंपली यहाँ पे तीन एन, तीन को दोस्तों n से गुना करते हैं तो तीन एन, और दोस्तों यहाँ पे माइनस, और दोस्तों तीन को पंद्रह से गुना करते हैं तो पैंतालीस, और दोस्तों यहाँ पे बराबर इक्कीस।
तो दोस्तों यहाँ पे तीन एन, सिंपली दोस्तों पहले वाले क्वेश्चन की भांति इस क्वेश्चन को कर रहे हैं। यहाँ पे इक्कीस, यहाँ पे माइनस का है दोस्तों पैंतालीस, तो इधर आएगा तो प्लस का पैंतालीस। और दोस्तों इन दोनों को जोड़ते हैं तो यहाँ पे छियासठ आता है। एन, तो दोस्तों ये तीन इधर गुना में है तो ये इधर आ जाएगा छियासठ के भाग में। तो दोस्तों भाग देते हैं तो बाईस आपका राइट आंसर आता है। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर है। आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर नवासी, एक वृत्ताकार बगीचे का व्यास चौदह मीटर है, इसका क्षेत्रफल क्या होगा? वृत्ताकार यानी वृत्त का आपको क्षेत्रफल पूछा है, तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है आप सभी को पता है, पाई आर स्क्वायर. तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी को पता है कि वृत्त का क्षेत्रफल वो होता है पाई बटा आर स्क्वायर. तो दोस्तों यहाँ पे आपको व्यास दिया है, त्रिज्या नहीं दी है। आपको सभी को पता है कि त्रिज्या होती है वो व्यास की आधी होती है। तो यहाँ पे दोस्तों पाई का मान होता है बाई बटा सात गुणा दोस्तों यहाँ पे त्रिज्या मतलब कि व्यास की आधी या चौदह है, चौदह की आधी सात होगी। तो यहाँ पे स्क्वायर का मतलब दो बार गुना करना है। तो यहाँ पे दोस्तों एक साथ से एक साथ कट जाएगा, बाई को हम सात से गुणा करते हैं तो एक चौपन मीटर स्क्वायर आपका राइट आंसर होगा। तो चलिए आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर नब्बे, यदि तीन चार आठ पाँच एक्स तीन अंकों का समांतर माध्य चार है तो एक्स का मान क्या होगा? तो सिंपली इन सभी को जोड़ देंगे। तो यहाँ पे तीन प्लस चार प्लस आठ प्लस पाँच प्लस एक्स प्लस तीन, और दोस्तों ये कितनी संख्याएं हैं? छः संख्याएं हैं, तो बट्टा में कितना आ जाएगा? छः। और दोस्तों बराबर में आपको माध्य कितना दिया हुआ है? चार। तो दोस्तों अब हम तिरछा गुणा कर देंगे, इसके नीचे कुछ नहीं है तो एक, इन सभी को जोड़ते हैं तो आता है तेईस, यहाँ पे प्लस में एक्स। तो दोस्तों छः को चार से गुणा करते हैं तो चौबीस आता है। तो दोस्तों यहाँ पे एक्स, यहाँ पे चौबीस, तो दोस्तों यहाँ पे इधर प्लस का है तो इधर माइनस का तेईस, तो चौबीस में से तेईस घटाएंगे तो एक आएगा। तो ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। नेक्स्ट वीडियो में हम इसका पूरा मॉडल पेपर करने वाले हैं।